नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bharat News Affairs पर। तो दोस्तों, यूरोप अभी बारूद के ढेर पर बैठा हुआ है और एक छोटी सी चिंगारी भी बड़े भयंकर युद्ध का रूप ले सकती है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, आप स्क्रीन पर रिपोर्ट देखिए और मैं पूरी खबर समझाता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, बेलारूस जो कि रूस की एक सहयोगी देश है, उसने पोलैंड से लगी अपनी सीमा पर मिलिट्री अभ्यास शुरू कर दिया है और इसके रिटेलिएशन में नाटो ने पोलैंड की सीमा पर दस हज़ार से अधिक सैनिकों का तैनाती करने का फैसला लिया है। दोस्तों, पोलैंड के प्रधानमंत्री ने तो यहाँ तक आरोप लगाया है कि रूस के वैगनार आर्मी के लड़ाके भी बेलारूस की तरफ बढ़ रहे हैं। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि रूस ऐसा क्यों करेगा, वो तो पहले ही रसिया और यूक्रेन वार की में उलझा हुआ है। तो मैप पर देखिए, ये है कलिनिनग्राद जो कि रसिया का एक पार्ट है और उसके दोनों तरफ जो देश हैं, पोलैंड और लिथुआनिया, वो नाटो के देश हैं। अब पोलैंड और लिथुआनिया के बीच एक सुवालकी रीजन है जिसको suwalki gap के नाम से भी जाना जाता है, जो कि बेलारूस को कलिनिनग्राद से कनेक्ट करता है। इसके अलावा रूस को कलिनिनग्राद से जोड़ने की कोई भी भूमिगत रास्ता नहीं है, इसलिए रूस इस सुवालकी रीजन को कब्जाना चाहता है, जिससे कि वह एक प्रॉपर ऑल टाइम ज़मीनी रास्ता कलिनिनग्राद तक बना सके, क्योंकि रूस को डर है कि नाटो कलिनिनग्राद को कभी भी ब्लॉक कर सकता है। हालांकि आपका क्या मानना है इस न्यूज़ पर, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।